Himanshu Kumar Gandhi विचार के सामाजिक और राजनैतिक कार्यकर्ता हैं।
तो आ, हम लोग वहाँ रहना शुरू किया। हमने देखा कि यहाँ अभी Gandhi और विनोबा और अहिंसा और सर्वोदय इसकी बात करने की बजाय सबसे पहली जो समस्या है वो ये है कि मलेरिया बहुत है, लोग हर घर में बीमार हैं, पीने का पानी नहीं है, राशन की दुकान छह महीने में एक बार खुलती है, राशन भी नहीं मिलता, स्कूल में बच्चे पांचवी पास नहीं हुए हैं पिछले चालीस साल में, एएनएम नहीं आती है, मलेरिया वर्कर नहीं आता है। तो ये सारी चीजें पहले तो ठीक से चलें। सीपीआई माओइस्ट एक अलग गुट है जो प्रतिबंधित है और सिर्फ वही हिंसक, जिसको सशस्त्र संघर्ष कहते हैं, वो जो सशस्त्र संघर्ष में विश्वास रखता है उसको वो रेजिस्टेंस कहते हैं। और उनका कहना है कि हमला सरकार ने किया है, जनता उसका प्रतिकार कर रही है, रेजिस्टेंस कर रही है। और वो कोट करते हैं भगत सिंह के उस कोटेशन को जिसमें भगत सिंह ने भी वायसराय को चिट्ठी लिखी थी और उन्होंने कहा था कि एक युद्ध की स्थिति विद्यमान है, लेकिन ये युद्ध भारतीय जनता के ऊपर थोपा गया है संसाधनों पर कब्जा करने और उसके श्रम की लूट के लिए, और ये युद्ध तब तक जारी रहेगा जब तक ये संसाधनों की लूट और मजदूरों की मजदूरी की लूट, श्रम की लूट बंद नहीं हो जाती। भले ही अंग्रेज चले जाएं, लेकिन ये लड़ाई जारी रहेगी। तो वो इसको कोट करते हैं और कहते हैं कि भगत सिंह को मानने वाले हम लोग हैं। बहरहाल उनके साथ हमारी रास्ते को लेकर मतभेद है। हमें हमें लगता है कि उनका जो रास्ता है वो वहां नहीं पहुंचाएगा जहां वो पहुंचना चाहते हैं, और जनता को भी वहां नहीं पहुंचाएगा जहां वो जनता को ले जाना चाहते हैं। मैंने सुप्रीम कोर्ट को एक पत्र लिखा था जब सोनी सोरी के साथ, सोनी सोरी के गुप्तांगों में पुलिस के पुलिस अधीक्षक ने पत्थर भरवा दिए थे और उस पुलिस अधीक्षक को राष्ट्रपति ने वीरता पुरस्कार दिया था, और सुप्रीम कोर्ट में सोनी सोरी के शरीर से निकले हुए पत्थर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की टेबल पर रख दिए गए थे। उसके बावजूद उस मामले में कोई न्याय नहीं हुआ। तब मैंने सुप्रीम कोर्ट को ये लिखा था कि आपने आदिवासियों को न्याय न देकर इस व्यवस्था को नहीं जिताया है, आपने उस आदिवासी को जिता दिया जिसने ये कहा था कि अगर तुमने इन आदिवासियों को न्याय दिला दिया तो मैं बंदूक रख दूंगी और गांधीवादी बन जाऊंगी।
आपने मुझे हराया, आपने Gandhi के अहिंसा को हरा दिया, आपने उस आदिवासी लड़की जो नक्सलवादी बन गई है उसकी बंदूक को जिता दिया। तो दिक्कत हमें ये है कि हमारी जो सरकार और हमारी जो व्यवस्था है वो हरा रही है जनता को, वो जनता के विरुद्ध है। इसलिए हमारी पहली शिकायत और हमारी पहली लड़ाई इस व्यवस्था से है कि न्याय दो, गरीब को न्याय दो, आदिवासी को न्याय दो, दलित को न्याय दो, जो जिनका आर्थिक शोषण हो रहा है उन मजदूरों को न्याय दो, तब इस समाज में शांति आएगी। तो ये सरकार उन लोगों पर हमला कर रही है जो अहिंसा, लोकतंत्र, धर्मनिरपेक्षता, आर्थिक न्याय, इसकी रक्षा कर रहे हैं। इसलिए आज अगर अहिंसा पर किसी तरफ से खतरा है तो वो नक्सलियों की तरफ से नहीं है, वो सरकार की तरफ से है, वो अदालतों की तरफ से है, वो व्यवस्था की तरफ से है। इसलिए हमारा जो हमारा जो पहला प्राथमिकता है वो इस व्यवस्था को ठीक करने का। ये व्यवस्था ठीक हो जाएगी तो देश में अहिंसा का शासन हो जाएगा, हिंसा समाप्त हो जाएगी। हिंसा समाप्त करने के लिए आपको हिंसा बढ़ाने की जरूरत नहीं है। हम सोचते हैं कि सीआरपीएफ ज्यादा भेज दो, नक्सलवाद खत्म हो जाएगा, वो आज तक नहीं हुआ। आग से कभी आग नहीं बुझती है, वो तो न्याय से बुझेगी। जब हम न्याय बढ़ाएंगे शांति हो जाएगी। इसलिए जब हम जानते हैं कि ये लालच हर इंसान की कमजोरी है, तो फिर हिंसा किसके खिलाफ करेंगे? ये लड़ाई तो मेरे अपने खिलाफ भी है ना, मेरी भी अपनी पर्सनल लड़ाई है कि मैं कैसे लालच से दूर होऊं। जब मैं लालच से दूर होऊंगा तब मैं दूसरों को कहूंगा कि आप भी लालच मत कीजिए, और मैं पूरे समाज को लालच से मुक्त होने की बात कह सकता हूं। तो ये तो पर्सनल लड़ाई है, और जब हम जानते हैं ये पर्सनल लड़ाई है, हमारी अपने भीतर की भी लड़ाई है, तो फिर हिंसा किसके खिलाफ? और हिंसा से लालच खत्म नहीं हो सकता। हिंसा से आप किसी के शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं, किसी को थोड़े वक्त के लिए डरा सकते हैं, लेकिन उसे बदल नहीं सकते। हमारी कोशिश बदलने की है कि हम ये बताएं लोगों को कि आपका जो लालच है वो दरअसल डर में से निकला है। आप डरते हैं कि खत्म हो जाएगा, डरिए मत। इस प्रकृति के पास सबके लिए है। मुझे हमेशा लगता है कि हम बहुत असरदार लोग हैं, हमारा बहुत असर है, आ, हमसे सरकारें डरती हैं, हमसे ये व्यवस्था कांपती है। इसलिए मुझे लगता है कि हम बहुत प्रभावशाली, हम बहुत कर पा रहे हैं। हम इस व्यवस्था को लगातार हिलाते रहते हैं, हम इसको चुनौती देते रहते हैं। हम एक विचार के बीज को, एक संभावना को जिंदा रखे हुए हैं। अगर हम नहीं होंगे तो ये संभावना को नौजवानों तक कौन पहुंचाएगा कि ये हो सकता है, ये सपना है। हम उस सपने को नई पीढ़ी तक पहुंचा रहे हैं। और जिनको निराशा है, निकले वो बाहर, बाहर निकलकर अभी सत्य बोलने लगे, अभी पुलिस आ जाएगी। आज की व्यवस्था सत्य, अहिंसा और न्याय जैसे धर्मनिरपेक्षता जैसे शब्दों से डरती है। इतनी डरपोक व्यवस्था हमने पहले कभी नहीं देखी थी। तो ये तो सबसे ज्यादा हमारे लिए फेवरेबल टाइम है। जिसको निराशा हो रही है कि कुछ नहीं हो रहा, आप निकलिए तो सही बाहर, नजदीक के स्कूल कॉलेज में पहुंचिए और बात करिए आजादी की लड़ाई, उसके क्या लक्ष्य थे, सामाजिक आर्थिक न्याय, धर्मनिरपेक्षता, आजादी की लड़ाई में सभी धर्मों के मुसलमानों का क्या योगदान है, आप बात करना शुरू कीजिए। अब भी पुलिस आ जाएगी और आपको रोक देगी, मत बोलिए सच्चाई। देखिए कि कितना डरते हैं ये लोग सच्चाई से। निकलिए घर से, करिए पदयात्रा, एक स्कूल दूसरे स्कूल, बस्ती बस्ती बोलना शुरू करिए, अभी आपको पुलिस उठा लेगी। तो ये वक्त बहुत चुनौतीपूर्ण है और बहुत फेवरेबल है। अंधकार जितना ज्यादा होता है, एक दिया उतना ज्यादा चमकता है। ये हमारे चमकने का वक्त है।